आपका बहुत बहुत स्वागत है नए जतिनकुमार आज आपको यूटियर चार्जर की पावर सप्लाई बताऊंगा कि यूटियर चार्जर की पावर सप्लाई कैसे काम करती है यूटियर चार्जर के अंदर पहले हम देखते हैं कि यह SMD कॉंपोनेंट वाला जो चार्जर है इसमें इसको बोलते हैं SMD मॉडल यूटियर चार्जर इसमें टोटल कॉंपोनेंट जो है जारा तर SMD में लगे हुए हैं तो अगर इसकी पावर सप्लाई की बात करें कि बैटरी के 48 वोल्ट के द्वारा पूं किया जाता है तो वह जो है यह इतना इतना कंवर्टर है कि यहां देखेंगे आप मैं आपको पहले यहां कॉंपोनेंट गिंति करके दिखाता हूं कितने हैं यह तर्फिस पैस्टाली आइसी है 3845 यह आपका आपका 24 वोल्ट का सप्लाई है शोट की डिरड लगा हुआ है यहां यह आपका 12 वोल्ट का सप्लाई है फैन के लिए यह फैन का कॉपल यहां पे लगा होता है यह आपका 35 ताली की पिन नंबर साथ पे फीड़बेक 12 वोल्ट सप्लाई है यह जो डायड है आपका यह 15 वोल्ट का सप्लाई है जो कि हमारा 355 को और 358 IC को और यहां 358 IC को यह कॉमपरेटर IC होते हैं इनको 15 वोल्ट की सप्लाई मिलती है और यहां पे यह छोटी छोटी जो आप ट्राजिस्टर देख रहे हैं यह दोनों उपर वाले NPN है यह नीचे वाले PNP है लिएन से देखेगा वीडियो को स्किप मत कीजिया पूरी जानकारी देंगे सप्लाई की रिपेर में क्या-क्या फॉल्ट पढ़ जाते हैं इसमें क्या-क्या रिपेर कैसे कैसे करनी होती है यह आपका कॉलेक्टर है उपर वाला यहां पे पोजिटिव 15 वोल्ट मिलते हैं NPN में यहां आपका 78-05 है यहां पे 15 वोल्ट आते हैं तो 15 वोल्ट की सप्लाई हमें एक, दो, तिन, चार, पाँच आज यहां मिलती है और यह जो है हमारा 24 वोल्ट का सप्लाई यह दो रिले के लिए होती है मैं रिले दिखाते हैं को एक रिले यह लगी हुई है एक रिले यह लगी हुई तो दोनों रिले के लिए आपका 24 वोल्ट की सप्लाई कि इस डायोड से बनती है तो यह डायड विलाल खराब कमी होते हैं जदि कभी शोट हो जाए तो भी हमारे सप्लाई जो है वो बंद नहीं होती है सप्लाई तो आएगी लेकि वो एसी सप्लाई निकलेगी तो आपको यह डायड चक कर लेने हैं क्योंकि यहां पर डायड छोट होता है तो हमारा सेल्कृट काम नहीं करेगा यह ले ओन नहीं होगी तो अभी आप देखेंगे कि यहां पर टप्ति पहिंता लिए आइसी के पिन नंबर एक दो तीन चाथ और पांच छे साथ आठ आठ पिंकी आइसी है यहां पर आप देखा जाए तो यहां पर हमने रिजिस्टर बनाई हुई है पैरलर में जोड़के यह फ्यूजिस्टर है वानों के करीब तो वानों की रिष्टर यहां लगी रहती है तो यह ग्राउ इस यह फ्यूजट है जाख किसी बज़से आपका 5 नहीं आता है तो यह ही फ्यूजट मेरी खराव होने यह उन्यव खराव हो जाती है यह तुरंती यह टीक्ते मेरी फरी के करीदंयर, अभी यह आपको इधर से देखाता हूँ, मार्केट में बहुत ही फेमस है यह चार्जर यह एक SMPS ट्रास्फरमर है छोटे बाला यह आपका है IR 640 मोस्पेट इसी मोस्पेट के द्वारा स्विचिंग होती है इस ट्रास्फरमर की तो इसका जो गेट है पहला ठांग पहला पिन इसी के द्वारा 3850 आइसी की निमबर 6 से सिंगनल मिलता है तो यह हमारा अटतर पांच अटतर जिरो पांच आइसी है रेगुलेटर आइसी जो की फाइव डाउट करता है में आइसी के लिए यहां पर तो में आइसी के लिए फाइवोड निकालेगा यहां इसकी इंपुड में 15 बोट आएगी चेकर करके हुआ फ्यले हम इसको ट्रैसिंग कर लेते हैं मिल्टी मिर्ट भी पर हैblem तो यह इसको में छरी हो कि पहले आपको बताता हूं कि यह 15 की सप्लाई काहां-काहं जा रही है तो देखिए यह डायड है 24 वोल्ड की सप्लाई है आप देखेंगे यहां एक क्वाइल है यह ट्रैक देख रहे हैं आप यह ट्रैक सीधे इस डायड के साथ जूड़ा हुआ है तो यहां पर यह देखिए तो इस ट्रामपर से डायड लगके आप ड्राय देख रहे है तो ड्रैक लगके सीधा यहांуск इस सप्लाई आ रही एदूसरा यह चोविस बोल्ड की सप्लाई जो है यहां पर ट्रैक छोड़ा उयुका यहा से पर यही सप्लाई 24 वोल्ड की सप्लाई देखे इस तरब भी आ रही है यह दूसरी यह जो रिले है यह अपनी AC सप्लाई है AC सप्लाई की रिले जो की EMA सेक्शन में लगी होती है और यह अपनी जो रिले है यह DC में लगी होती है बैटरी के 60 V ने हैं तो दो ने रिले को सप्लाई चलेगी अब यह 15 V यहाँ से यह कह Aa कहा إ कहा जाती हम बीप से चेक करेंगे अभी इस स्थेटक ऊपर कर लेते हैं यह 15 वोल्ट की सप्लाई है देखेंगे यह कहां कहां जाती है पहले इसको उन पर भी चेक करेंगे पहले इसको चेक करते हैं यहां जा रही है यहां से एक क्वाइल लगके क्वाइल आपको दिखातों में यहां से यहां पर यह क्वाइल लगी हुई है इस क्वाइल के द्वा को यहां से देखिए यह ट्रैक जा रहा है कि इन दोनों ट्रांजिस्टर के कुलेक्टर पर और यह जो है कुलेक्टर से सप्लाई 35 अइसी की नमबर तेरा और पंद्रा पर ओन करने के लिए देखते हैं यह एक दो, तीन, चार, पांच, छे, शार, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तेरा नमबर पर भी पारां, चोधा, पंद्रा, पंद्रा नमबर पर भी बीप आरहें तेरा और पंद्रा नमबर पर यह सप्लाई आ रहा है, अब यह आगे देखेंगे यह एक, दो, तीन, चार, तांच, छे, साथ, आठ, आठ, नमबर पे भी पंद्रा बोल्ट की सप्लाई है यहां भी आठ नमबर पे एक, दो, तीन, चार, तांच, छे, साथ, आठ, नमबर पे इसकी पंद्रा बोल्ट आ रहा है अब यहां पर पंदरावल्ट प्राइब यहां MPN transistor के collector पर है यह तरावल्ट वोल्ट अटतर जिरो पांच के पहली पीन पर है यहां 15 वोल्ट नहां आए नहीं मिलती है तो यह द्याइट हमारा खराब हुसकता है यहां यह क्वाइल हमारी है सकती है अब इसको चेक कर सकते हैं अगर हमा रहा 14 रच 15 डोप हो रहा है तो यह नहीं आर तो हमारा 28 Хот10 depends हो सकता है जिसकी में इस डिस्प्लेब पे करन दो हो जाता है तो भी हमारे पंद्रावल्ट हो जाते हैं तो पंद्राबोल्ट किन किन करनल तो पांदम होता है यह नहीं आता है यह मारा 358 IC यह भी short होने के करण drop होगा कियोंकि हां भी 15V आ रहा है तो इस पर भी 15V है यह unrest हो सकता है यहां हमारा transistor अगर short होगा Ikacia तो भी हमारा फंद्रा बॉल्ट drop होगा 15V ना आने की region यह होते हैं अभी यहां पर जो हमारा pen का है अगर फैन महीं यहां पर यह एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ है इसका इमेटर देखेंगे आप ग्राउंड है तो इसका जो ट्रांजिस्टर है यह आपका खराब होने पर आपकी रिले उप्रेट नहीं होगी तो आपको इस इसमें यह ट्रांजिस्टर ओन करना होगा यदी किसी कारण बंच आपका मेन इसी इसको कमार्डर नहीं दे रहा लेकिन बाकी चार्जर आपके है तो आप क्या करोगे यहां पर बेस पर पोजिटिव सिंग्लन आता है तो आप यह जो रिजिस्टर है आप यहां पर इस रिजि आपको यह चार्जर में कैसे इस वोल्टेज को में इसको वोल्टेज डिवाइडर सरकेट बनाकर इसको सप्लाई दे सकते हैं कम करके अपनी मर्जी से तो आप इस सर्केट को अलग से चेक कर सकते हैं जैसे कि आपका 12 यहां आप 24 यहां देंगे और इसका एंपिया टांजि देते हैं यहां 78-05 जो है 88-05 से 5 पारूल्ट का सिंग्लल यहां पे कम से कम 270 ओहम की डिचटर लगाकर आप यहां पर सिंग्नल तो टो Town तो रिर्फेरिंग करने का मतलब यह होता है कि आप इस चीज के बारे में होने चाहिए यानि कि फुल सपने का पता होना चाहिए तभी आफ चैजर करभाएंगे और चार्जर बहुत ही असान हैतना तफ नहीं है आप आप बहुत ही आसानी से इसको रप्यर कर सकते है तो अभी यह जो ट्राजिस्टर है अगर आपका नहीं चलता है तो प्रैन को भी आप यहां इस का ट्राजिस्टर है यहां देखेंगे इसने प्लस आ हरा है हमारा रहा हूं । और यह वाली पिंज यहां माइनस आ रहा है क्लेक्टर से और इसके इमिटर को हमने ग्राउंट से जोड़ रखा है देखिए इस वीडियो को बनाने का मकसद यह है कि आपको एक-एक सेक्शन क्लियर की जाए क्लैरिफेक्शन की क्लैरिफिकेशन की जाए क्योंकि जब तक आप ट्रैकर और वोट को एक इसे चला सकते हैं कैसे चेक कर सकते हैं क्श्य होने चाहिए तबीक को अराम से त्रब्र कर पाएंगे क्यूंकि च्छारिज रपेड करना असान है अभी आप देखिए इसकेशन कोใหं retf 1.49 एकी रिजस्टर लगी हुई है तो इसको भी हम 5W से 1K जघा कर यहां पे बेशन को करवा सकते हैं अगर हमारा में आइसी की तरफ से ज़्यार नहीं चल रहा है यहां पे हमारा कोई सिंगलर नहीं आ रहा तो हम अपनी में जिसका सिंगलर बनाएंगे और इसको फैंट को च चार्जर पेर करने दिक्कत आएगी आएगी तो आगे मैं बता रहा हूं आपको यहां पर इस प्रास्वर्मर के दौरा यह अग्जुलरी वर्डिंग है एक यहां पर बारा बोट आएंगे जो कि हमारा 35 ताली आएसी की पिन नंबर 7 पे जाएगा देखिए भी पाएगा इदर देखिए भी पारा तो 7 नंबर पर यहां पर हमारे पहले 8 वोल्ट के करीब मिलते हैं जैसे ही हमारा सप्लाई ओन होता है तो यहां पर हमारा अग्जुलरी वर्डिंग के द्वारा 12 वोल्ट इसको मिल जाते है ताह कि हमारा 35.40 लगातार चलता रहे और इस इस को ओन होने के लिए हमारा पिन नंबर 7 पर कम से कि आपने आहें, वोल्टेज, गुर्ण होते हैं, जैसे ही यहाँ पर इल्ले दिले दिले पावर स्प्राई शुरू होती है, तो हमारा बार यहाँ पर फिक्स हो जाता है, सबसे पहले इसकी power supply का फंडा जी है कि आप MOSFET बाहर निकालके चेक कीजिए क्योंकि MOSFET बाहर निकालके करने ही पड़ता है चेक क्योंकि MOSFET बाहर निकालके ही चेक होगा क्योंकि gate enable जो है वो multimeter से ही किया जाता है बाहर निकालके चेक और जब आपका display पर नहीं आता है charger में किसी भी charger में तो आप समय लिए कि आपका फाइव वोल्ट का problem है तो प्रोब्लम आपको पता न चाहिए कि सेक्शन से है इस वाले यूटिया चार्जर में फाइव वोल्ट का जो प्रोब्लम है इस section से आएगा यह हमारा DC to DC converter है जो की बैटरी के 48 वोल्ट से ड्रक्ट चलता है यहां पर यह मोस्पर्ट है है ओके थेंक यू